नमस्ते फ्रेंड्स, gardening with Vandana में आपका स्वागत है। आज आपको मैं कटिंग से लगने वाले पौधों के नाम बताऊंगी और उन्हें दिखाऊंगी भी कि इन्हें कैसे आप लगा सकते हैं। आज इसी की पूरी डिटेल मिलेगी, तो आइए चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो सबसे पहले तो गुड़हल की ही बात कर ली जाए कि फ्रेंड, गुड़हल की कटिंग लगाना भी इस समय बहुत अच्छा रहता है और मौसम को ध्यान में रखते हुए जब कटिंग लगाई जाती है तो वो कटिंग हमेशा सक्सेसफुल होती है और ये बरसात का मौसम एकदम सफिशियंट होता है। आपके यहाँ जो भी वेदर हो, जब हल्की हल्की बारिशें होनी शुरू हो जाएं तब आप कटिंग्स लगाइए और फिर आप देखेंगे कि आपके यहाँ कटिंग कोई भी फेल नहीं होगी। तो गुड़हल की कटिंग लगाने के लिए फ्रेंड, इसकी जो टिप होती है प्लांट की, जैसे ये देखिए, ये पूरी ये जो टिप है, इस ऐसे ऊपर से ही टिप काट करके इसको लगा दिया जाता है। और ये जो अगर कोई इस तरह से कलियां आई हुई हैं तो इनको भी हटा दिया जाता है, या ऐसे चुनाव ऐसी डाल का किया जाता है जिसमें कि कलियां कम हों और ज़्यादा लंबी नहीं, बस ये एक दो नोड मिट्टी में जाए, जैसे ये एक नोड चला जाए, ये एक नोड चला जाए, तो ऐसे जड़ निकल आती हैं बहुत अच्छे से। तो इस तरह से आप छोटी छोटी कटिंग्स लगा सकते हैं और मैं अभी आपको दिखाऊंगी भी कि मैंने क्या लगा रखी हैं और कितनी बड़ी बड़ी कटिंग्स हैं। इसके अलावा फ्रेंड, अगली अगला जो प्लांट है वो ये विंका का है। बहुत आसानी से ये उग जाता है और इसकी बहुत सारी कलर वैरायटी आती है। आप बस इसकी भी वैसे ही है कि आपने यूँ यूँ ऐसे टिप तोड़ी, कैंची से वैसे आप काटा करिए, मैंने तो ऐसे हाथ से ही काट लिया, लेकिन यह है कि इन बरसातों में ये लग जाते हैं। और ये ऊपर की पत्तियां हटा दीजिए। किसी भी प्लांट को जब लगाना हो तो उसका जब भी आप डाल तोड़े तो ऐसे नीचे नीचे से ऐसे पत्तियां हटा दें और बस करना कुछ नहीं है, जिस भी प्लांटर में आपको लगाना है उसमें आप यूँ ऐसे लगा दीजिए, ऊपर की ये फूल हटा दीजिए और फिर देखिए कि कितने अच्छे से ये प्लांट चल जाते हैं। कटिंग से लगने वाले अगले प्लांट की के बारे में बताऊं तो ये बोगनवेल की आप कटिंग लगा सकते हैं। इस समय बहुत अच्छी कटिंग, जो भी प्लांट आपको पसंद हो तो उसमें भी ज़्यादा आपको कुछ करना नहीं है। ऊपर की ये जो टिप है, ऐसे ऊपर की टिप लगाने से, मतलब मेरा जो अनुभव रहा है फ्रेंड, वो बहुत ही अच्छा रहा है ऊपर की टिप लगाने से। ये मोटी मोटी जो डंडियाँ हम लगाते हैं उसमें रूटिंग बहुत जल्दी नहीं आ पाती है, लेकिन जब ये आप छोटी छोटी कटिंग्स, इतनी छोटी सी कटिंग आप लगा लें, मैंने लगाया हुआ है, अभी आपको वो भी दिखाऊंगी। ये इतनी छोटी सी कटिंग आप ऊपर की टिप ऐसे काट लें और ऊपर की पत्तियां हटा दें, एक दो पत्तियां बस केवल रखें और आप इसको मिट्टी में लगा दें। मिट्टी भी बताऊंगी कि कैसे मिट्टी लगाना है, पहले ये जान लीजिए कि कौन-कौन से पौधे हम लगा सकते हैं। तो ये बुगनवेल भी आप लगा सकते हैं इस समय। इस समय फ्रेंड आप मोगरा की कटिंग भी देखिए लगा सकते हैं। और ये जो चंपा है इसके फूल मैं दिखाती हूँ, ये देखिए ये चंपा के फूल हैं, इसकी भी कटिंग बहुत अच्छी उगाती है इस समय। बरसातों में आप अपने मनपसंद पौधे लगाएं और फिर देखें कि जो जिस भी तरह के आप पौधे अपने यहाँ चाहते हैं वो सारे पौधे आपको मिलेंगे। इसके फ्लावर थोड़े मुझे डिफरेंट लगते हैं लगे थे, इसलिए मैं ले आई थी। बहुत बड़े-बड़े इसके फूल हैं, तो इसकी भी कटिंग मैंने लगाई हुई है।
ये देखिए फ्रेंड, ये गेंदे के पौधे हैं, इनकी भी कटिंग आप इस समय लगा सकते हैं। तो आपको दिवाली से पहले पहले इसमें फूल आपको मिलने लगेंगे और ये आपके पास अभी कटिंग लगाएंगे तो बहुत ज़्यादा पौधे हो जाएंगे और आपको फूलों की कमी नहीं होगी गेंदे के। और इसके अलावा अगला जो पौधा है फ्रेंड, ये अपराजिता का पौधा है। देखिए इसमें नीले फूल आते हैं, वाइट कलर के भी फूल आते हैं। इसकी भी कटिंग लगा सकते हैं, पर इसकी कटिंग हमेशा मोटी लगानी चाहिए, तब ये चलता है। और ये इस तरह के जो प्लांट हैं गेंदे, और इससे पहले जो मैंने बताए हैं उसकी आप केवल टिप लगा दें तो उतने से चल जाते हैं। और अगला जो प्लांट है फ्रेंड, ये देखिए ये कोलियस का प्लांट है। इसकी भी कटिंग बहुत आसानी से लग जाती है और कुछ करना नहीं है। ऊपर का जो नोड होता है उसे तोड़ करके हम मिट्टी में लगा देंगे तो ये बहुत आसानी से उग जाते हैं। अगला जो प्लांट है फ्रेंड, ये एक्जोरा का प्लांट है। इसकी भी कटिंग ऊपर की टिप काट करके आप लगा देंगे तो लग जाती है। इतनी छोटी सी टिप आप काट करके लगा देंगे तो इन बरसातों में लग जाती है बहुत आसानी से। इसके अलावा फ्रेंड, ये अलमंडा का पौधा है फ्रेंड, इसकी भी आप कटिंग लगा सकते हैं इस समय। और ये है नाग चंपा, इसकी भी आप कटिंग लगा सकते हैं। गुलाब की कटिंग लगा सकते हैं। इवन आप जिन भी तरह के पौधे आप चाहते हैं अपने यहाँ अपने गार्डन में, उस तरह के पौधे आप लगा सकते हैं। और ये देखिए, ये मैंने कुछ कटिंग्स लगा रखी हैं। इसके अलावा भी कटिंग लगाई हुई है, अभी आपको वो भी दिखाती हूँ, पहले इसको दिखा लूँ। तो फ्रेंड ये देखिए, ये हल्की हल्की बारिशें हो रही थी तभी मैंने लगाया था और इसमें ज़रा भी इनके पौधे मतलब श्रिंक नहीं हुए हैं, एकदम हरे भरे जैसे थे वैसे ही हैं। ये देखिए, बल्कि एक कली छूट भी गई है, रह, रह गई है, लेकिन मैं इसे ऐसे ही छोड़ देती हूँ। ये देखिए, ये गेंदे का गेंदे की टिप है, बहुत छोटी छोटी भी कटिंग देखिए इस समय बरसातों में लग जाती है। देखिए ये लगा दिया हुआ है। और ये देखिए, ये गुड़हल की कटिंग है। मेरे यहाँ रेड कलर के गुड़हल हैं, येलो कलर के हैं, बहुत सारी वैरायटी है उसकी, कई आ, मैंने लगाए हुए हैं। और ये बोगनबेल है, देखिए ऊपर की पत्तियाँ मैंने हटा दी हैं, सॉरी ऊपर की पत्तियाँ रहने दी हैं, नीचे की पत्तियाँ हटा दी हैं। और ये चंपा का है और ये भी गुड़हल की कई कटिंग लगी हुई, कई तरह के गुड़हल हैं और ये बहुत आसानी से चल जाएंगे। इस तरह के ट्रे पचास रुपये में मिल जाते हैं आपको, पचास पीस लगाने के लिए, और बड़े अच्छे होते हैं ये। तो इसमें आप कहीं भी एक जगह रख दीजिए, बहुत ज़्यादा इसे हिलाने की ज़रूरत नहीं है। और जो इसमें मिट्टी मैंने ली है वो आ, मिट्टी नहीं है इसके अंदर, इसमें आ, बालू है और थोड़ा कंपोस्ट है। मतलब आप एक एक हिस्सा बालू ले लें और एक हिस्सा कंपोस्ट मिला करके, वर्मी कंपोस्ट लीजिएगा, वो दोनों को मिला के और इसको फिल कर लीजिए और इसी में पौधे छोटे-छोटे करके लगा दीजिए। यहाँ ये इसमें देखिए फ्रेंड, इसमें मैंने गेंदे की पौध लगा रखी है और देखिए ये बढ़ने भी शुरू हो गए हैं। ये लगभग एक हफ्ते हो गए मुझे लगाए हुए और अगर मैं खोल के देखूँ इसको तो इसमें जड़ें भी आने लगी होंगी। मैं एक दिखाती हूँ आपको।
ये वाला मैं निकाल करके फ्रेंड दिखाती हूँ। ये देखिए, ये कटिंग से ही लगा हुआ पौधा है और ये देखिए इसमें कितनी अच्छी जड़ें आई हुई हैं और ये मात्र एक हफ्ते हुए हैं इसको लगाए हुए। और ये देखिए आप, ये कैसे कटिंग से लगा हुआ ही प्लांट है, ये देखिए। तो इस तरह से आप अपने यहाँ गेंदे के, गुलाब के, गुलदाउदी के, इन सब की कटिंग्स लगा सकते हैं। गुलदाउदी की कटिंग कैसे लगाते हैं उसको भी मैंने एक वीडियो बना के दिखाया हुआ है, आप चाहें तो उसको देख सकते हैं। और ये देखिए कितनी हेल्दी जड़ें आई हुई हैं। और इसमें जो मिट्टी मैंने यूज़ की हुई है उसका भी मैं रेशियो बताती हूँ आपको कि नीचे तो नॉर्मल जो एक हिस्सा मिट्टी, एक हिस्सा बालू और एक हिस्सा कंपोस्ट रहती है वो वाली ही मिट्टी है, और ऊपर से थोड़ा बालू मैंने मिला दिया है और तो वो बस वही है। इसके अलावा मैंने इसमें कुछ भी विशेष ऐसा नहीं डाला है और बस वही बारिशें हो रही हैं, इतना ही है एक दो दिन से। और ये देखिए गुलदाउदी की कटिंग लगी हुई है बहुत सारी, ये देखिए ये तो प्योर बा, बालू में ही लगी हुई हैं, इसमें कुछ भी मैंने नहीं मिलाया है, सिर्फ रेत है इसमें। ये रेत आप काली वाली भी ले सकते हैं और लाल वाली भी ले सकते हैं। ये थोड़ा ज़्यादा ही मोटा मैंने ले लिया है बालू, अगर महीन बालू और हो तो भी चल जाता है। इसके अलावा और भी कटिंग मैं दिखाती हूँ। ये देखिए फ्रेंड, ये पूरी कटिंग देखिए लगी हुई है इसी तरह की ट्रे में। तो आप कोई भी आपके यहाँ पुराना इस तरह का कोई भी ट्रे हो या गमला ही हो तो गमले के ऊपर की मिट्टी आप हटाइए नहीं, थोड़ी सी हटा दीजिए बस। और लगभग दो इंच के करीब में उसमें बालू और कंपोस्ट बराबर मात्रा में मिला के और ऊपर की एक लेयर लगा दीजिए और उसमें आप कटिंग को लगा दीजिए। तो आपको इधर उधर गमले बदलने की भी झंझट नहीं रहेगी और plants आपके बहुत ही अच्छे उग जाएंगे और जो भी न्यूट्रिशन उनको चाहिए होगा शुरुआती दिनों में वो भी उनको मिलता रहेगा। तो बहुत देखिए छोटी छोटी सी कटिंग मैंने लगाई हुई है, बहुत छोटी कटिंग है, ये सारी गुलदाउदियों की कटिंग है। तो इससे जो पौधे तैयार होंगे वो अक्टूबर नवंबर में फ्लावरिंग के लिए एकदम रेडी होंगे। तो ये पीक टाइम है फ्रेंड, इस समय आप लगा लीजिए जुलाई के महीने में, पंद्रह जुलाई तक आप बहुत सारी कटिंग लगा सकते हैं। जो भी परमानेंट प्लांट होते हैं आप उसकी कटिंग लगा सकते हैं। हो सकता है मैंने इस वीडियो में उसका नाम नहीं लिया हो, लेकिन आप हर तरह की कटिंग लगा सकते हैं, हर पौधे की कटिंग लगा सकते हैं, जो भी आपको पसंद हो। गुड़हल, गुलाब, मुसेंडा, बहुत सारे ऐसे चंपा, इस तरह के बहुत सारे ऐसे पौधे हैं जिनका नाम मैंने नहीं लिया है। तो आप बे बेझिझक इस समय जो भी आपको मनपसंद पौधा हो या जो आपने लगाना सोचा हो, कहीं पार्क में भी दिख जाए तो आप ऊपर की छोटी सी टिप भी अगर एक पेंसिल के बराबर की कटिंग आप ला करके भी इस समय उगा सकते हैं। तो बरसातों का मौसम कटिंग्स लगाने के लिए एकदम सफिशिएंट मौसम माहौल होता है। जैसे कि हम एकदम ग्रीन हाउस में या पॉली हाउस में अपने पौधे उगाते हैं, उसी तरह का टेम्परेचर हमको ऐसे ही जनरली वातावरण हमको देता है, नेचर देता है। तो आप इस मौसम का लाभ उठाइए और अपने यहाँ खूब सारी कटिंग्स को लगा लीजिए, जो भी आपके मनपसंद पौधे हों। तो फ्रेंड्स, लगभग मैंने कटिंग लगाने की पूरी जानकारी आपको दी है और इसके अलावा भी कुछ रह गया हो तो आप पूछ सकते हैं कमेंट करके। तो मेरा ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो इसे लाइक करिएगा, शेयर करिएगा और नए हो तो सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। नमस्ते फ्रेंड्स।